ये कहानी हालोइन नाइट की है जब मैं हैलोइन पाटी से घर वापस आया, मैं काफी ठक चुका था वापस आते सोने के लिए बैट पर चला गया उस वक्त तकरीबन रात के एक पच चुके थे लेकिन जब किसी वजह से मेरी आंग खुली तो मैंने देखा अभी तो सर्फ दो बजे हैं मैं पानी पीने के लिए किचन में गया और पानी पीते ही वापस बैट पे आकर लेट गया और तब ही मुझे ऐसा महसूस हुआ कि समवन तश्ट माई बैक I opened my eyes for a while पट मैंने सोचा नहीं ऐसा कैसे हो सकता है और मैं इग्नोर करके तो बारा सोने की कोशिश करने लगा बट इट हैपने अगेन नहीं ये मेरा वहम नहीं हो सकता कुछ तो है जिसका एहसास मैं अपनी बैक पर महसूस कर रहा था अब मेरे हाथ बीट बहुत तेज हो चुकी थी और डरते डरते मैंने पीछे पलट कर देखा तो ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि वहाँ एक आदमी लेटा हुआ था मेरी सांसे जैसे रुप चुकी थी मैं चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकता था I was feeling helpless मैंने ऐसा खौफ नाग चहरा कभी नहीं देखा था ऐसी भयानक हसी और आहिस्ता आहिस्ता वो मेरे नजदीक आने लगा के एक चींक से मेरी आँख कुल गई Soon I realized ये सब एक खौब था Oh thank God, इस खौफ नाग खौब की वज़ा से मेरा गला खुश खोच चुका था और मैं किचिन गया पानी पिया और वापस आकर बैट पर लेट गया I thought अब ये नाइट मेर खतम हो चुका लेकिन मैं गलत था मुझे दुबारा फील हुआ कि किसी ने मेरी बैट पर टच किया मेरी आँख दुबारा से खुल गई और जब मैंने मुड कर देखा तो अगयन वो ही शक्स मेरे पीछे लेटा था इस बार मैंने सहमी हुई अवाज में उससे पूछा तुम कौन हो और मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो और वो जवाब दिये बगैर मुझे अपने पीछे आने को कहा और मैं बिना कुछ सोचे समझे उसके पीछे चलने लगा वो किचिन के पास गया और फ्रिच की तरफ इशारा करने लगा मैंने फ्रिच खोला तो वहाँ एक बॉटल पड़ी हुई थी और मुझे लगा कि वो चाहता है कि मैं ऐसे पीऊ मैंने जैसे ही वो बॉटल उठाई तो उसने कहा I know you're thirsty, drink it और उसने मुझे कहा कि अगर तुम चाहते हो कि मैं दुबारा तुम्हें तंग ना करूँ then follow me and send me off and we went straight out to the yard वो front gate के बाहर जाकर खड़ा हो गया और मेरी तरफ देखने लगा मुझे ऐसा मैसूस हुआ जैसे वो मुझे बाहर बुलाना चाहता था लेकिन पता नहीं क्यों काफी ट्राई करने पर भी मैं आगे नहीं जा पा रहा था तब ही मेरे सर पर पानी बरसने लगा और अचानक से मेरी आँख खुल गई हाँ ये क्या मैंने जो देखा वो देखकर मेरी रूफ काप गई मैं रूफ टॉप पर खड़ा था और मैंने रियलाईज किया कि मेरे नीज रूफ रेलिंग के साथ टकरा रही थी और बारिश के वज़ा से मेरी आँख खुल गई और मेरी जान बच गई मैं जल्दी से उठा और भागते हुए अपने अपार्टमिंट में वापस आ गया और सुकून की सांस ली मुझे प्यास लग रही थी और जैसे ही मैंने फ्रिज खोला तो मैंने देखा सामने वही एम्टी बॉटल पड़ी थी जो मुझे इवल स्पिरिट खुआब में पीने को कह रही थी और मुझे फिर से रियलाईज हुआ के वो तो विस्की बॉटल थी जो नींद ना आने पर मैं अकसर पिया करता था वो विस्की पीने की वज़ा से ही मुझे वो इवल स्पिरिट नजर आ रही थी और विस्की पीने की वज़ा से ही मैं नींद में चलते हुए रूफ टॉप तक पहुँच गया था और अगर मेरी बॉड़ी रूफ रेलिंग से ना चकराती तो आज में जिन्दा ना होता I hope कि आप लोगों ने भी अपनी लाइफ में ऐसा कुछ एक्सपीरिंस किया होगा तो आप भी अपनी स्टोरीज कॉमेंट बॉक्स में शेर करें और हाँ, don't forget to subscribe our channel. Thanks